दोस्तों अगर आप online payment system जो Android app होते हैं उन लोग के यूज करते हो जैसे कि phone पे हो सकता है, Paytm हो सकते है, हो सकते है, आपका Google पे account हो सकते है, हो सकते है, Amazon पे, जितने भी online, सारे online transaction करने वाली Android app होता है, उसमें fraud होनी कि बहुत ज्यादा chances हो रहा है, और fraud भी हो रहा है, मेरे सा इसके उपरे में बता दूँ, अगर इस चीज आपके साथ हो, तो आपको क्या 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 करना चाहिए नहीं, तो आपको पैसा, जो bank खाते में, आपको जो पैसा है हो, सब लूट सकते है, fraud वालो, तो कैसे इस चीज को आपको handle करना है, कैसे इस चीज से बचना है आपको, त क्योंकि end तक देखिए, कई भी स्की मत किजिए, अगर आप करते हो, उसकी आपको नहीं पता चलगा और आपको पैसा गबा सकते हो, तो let's start beginning, दोस्तों मेरे साथ जो fraud होने वाला था, उस चीज के बारे में बताने से, पहले मैं आपको introduction कर दूँ मेरे बारे में, दोस्तों म कुछ दिन पहले मेरे पास एक बंदे ने message किया था, messenger में, facebook marketplace से, ओ picture देखे मेरा listing देखे product का, तो उनने बताया मुझो, जो उसको 100 पीस चाहिए उस product को, तो उस product को 100 पीस का कम से कम कीमत पर रहा था, 50,000 के आसपास, 50,000, तो मैंने उसको बताया, ठीक है, तो आपको 100 पीस लेना है, आपको मैं थोरा सा कम कर दूँगा, आपको 49,000 में, वो मैं confirm कर दूँगा, या 48,500 में confirm कर दूँगा, तो उसने बताया, नहीं से आप 48 में confirmation कर दीजिए, क्योंकि मैं 100 पीस ले रहा हूं, फिर मैंने सुचा, ठीक है, कोई बात नहीं, 2000 की बात है, मेरा थोरा सा कम margin था, तो मैंने, ठीक है, चलो, 100 पीस ले रहा है, दे दे दे, फिर मैंने उसको बताया, ठीक है, मैं आपको 48,000 में ही दे दूँगा, तो फिर उस बंदे ने मुझे बताया, ठीक है, मैं रहा है, इस address में delivery कर दो, उस address भी मुझे भेज दिया, तो मैंने सोचा, खेर चलो, ब मैं हर टेम ही मुझे बाहर जाना पड़ता है, तो मेरा जो स्टाफ है, उसके पास तो मैं 50 या 48,000 तो रखकर नहीं जा सकता हूँ, आप एक काम कीजिए, आप ऑनलाइन पेमेंट कर दीजिए, मैं आपको आपी पैसे भीज रहा हूँ, मैंने सोचा, यह बहुत बढ़िया ब बीम एपिया के थूब भी टांसपर कर सकता हूँ, फोन पे भी के थूप कर सकता हूँ, गूगल पे भी थूप, अब मुझे पैसे टांसपर कर सकते हूँ, 48,000, तो उस बंदे ने मुझे बताया, ठीक है, आपका फोन पे का जो QR कोड है, वो मुझे भेजिया, मैंने उनको नहीं से, मैं आपको QR कोड नहीं भेजूँगा, आपको मैं मेरा नामबर दे दूँगा, उस नामबर के थूप मुझे बैलेंस सेंट कर दीजे, तो उस बंदे ने क्या किया, मुझे बताया, ठीक है, मैं आपको पहले एक रुपय भेज कर दिखाता हूँ, अगर आपके पा अब भेज दिजिए, पहले एक रुपय भेज दिजिए, तो उस बंदे ने मुझे पहले एक रुपय भेज दिया, मेरे अकवामट में एक रुपय आ गया, ठीक है, फिर उस बंदे ने मुझे कॉल किया, मुझे बताया, सर आपको मैं जब आप 20,000 भेजने जा रहा हूँ, तो उहां पर एक दिख्कत आ रहे है, मैंने बताया क्या दिख्कत आ रहे, उस बंदे ने मुझे बताया, कोई मोबाइल नहीं एक swipe machine होता है, swipe machine के थूरू मुझे phone पे से balance मुझे transfer कर रहा था, तो ऐसा उन्हों नहीं बताया, मुझे पता नहीं किस चीज़े हो, मुझे send कर रह है, तो अगर मैं कोशिज करूँगा आपके पास भेजने की, तो आपके पास एक confirmation जाएगा, उस confirmation का आपको yes करना है, मुझे लगा, हो सकता है, हो सकता है machine से अगर हो तो, मुझे तो नहीं पता था, फिर मैंने देखा, मैंने बताया, ठीक है चलो, ऐसा भी कर लेते, आप भ उपन हो गया, उपन होने के बाद वहाँ पर मुझे दिखा रहा था, पे नाओ करके, यही पर लोच चाहिए, आपको समझना है, जब ऑनलाइन थ्रू आप काम करते हो, तो दो चीज आपको जानना है, अगर आप किसको पैसे भेजते हो, तो आपको पैसे में क्लिक करना होगा, रिसीब अपसन के थूरू मुझे पास 20,000-20,000 की एक request डाल दी, मैंने तो देखकर मुझे कैसे लगा, सबसे पहले मुझे लगा, खेट छोड़ो, यहां पर क्लिक कर दूँगा, तो पैसे मेरे अकांट में चला आएगा, लेकिन मुझे पता था, मुझे पता था, ल अगर यहां, उस बंदे ने क्या कहा, यह करना है, तो अपको क्या होगा, आपका जो एकांट में बैलेंस होगा, बीस हजार चला जाएगा उसके एकांट पर, अब कंगाल होगे, अब फ्रॉट के सिकर हो जाओगे, पता है, तो मिझे पता था, इसलिए मैंने कैंसल कर दिया फिर उस बंदे को मैंने कॉल किया दुबारा, मैंने बताया, सर, मैं इस तरह से आपके साथ आपसे पैसे नहीं ले सकता हूँ, आप एक काम कीजिए, जिस तरह एक रुपे भी जते उसी तरह भेज दीजिए, नहीं तो मैं पैसे नहीं लूँगा, और आपको पॉड़क्त भी नहीं दूँगा, और एक काम कर सकते हो, आप cash on delivery भी ले सकते हो आप, तो मैं आपको पॉड़क्त दे सकता हूँ, नहीं तो नहीं दे सकता हूँ, तो उस बंदे ने मुझे पल कर दिया, बोला ठीक है कोई बाद नहीं थी, कर दिया, फिर दुबारा कॉल किया, मुझे द आप गलत जगा पर नौक कर चुके हो, मुझे इस चीज के उपर बहुत ही ज़्यादा knowledge है, मुझे पता है ये चीज करने से क्या होगा, आप क्या करना क्या चाते हो, मेरा bank account खाली करना चाते हो, फ्रोड का सिकार, कब से ये कर रहे हो, और कितने लोग को आप इस तरह से धो एक रहे हो, थो उन लोगों ने बताया सेर, कोई बात नहीं आप पता नहीं करना चाथuhan, आप गलत sickness रही हो, मुझे भी product नहीं चाहिए, आप पैसे नहीं चाहिए, तो ठीक है, चलिए आप इस तारह बात मत कीजिया, आप रहे दिजिए, फिर उसने मुझे call कट दिया, मै मैं दुबारा कॉल कर रहा हूं मेरा नंबर ब्लॉग था और मैं उगलों को साथ दुबारा बात्चीत नहीं कर पाया तो जो जो फ्रॉट हुआ है मैं आगे भी यहां पर देखिए स्कीन सॉट भेज तर आ गया हूं तो आपको दिखा रहा हूं आप देख लिजीगा ठीक है तो इस तरह से फ्रॉट है दोस्तों तो अगर आपके पास कोई भी कोई भी अगर रिक्वेस्ट डालता है वहां पर प उसको पर क्लिक मत किजिएगा अगर कोई आपका नामबार लेता है फोन पर या पे टीम का या गूगल पर का या भी में यूप या क्या आईडी लेता है तो आपके पास वह भेजेगा तो ट्रांसफर कर तो आपका अपका एकाउंट में रेफलेक्ट हो जाएगा किसी भी क कंफर्मिस में जरूरत पड़ता है तभी अगर वह आपको रिकोस्ट भेजता है पैसे भेजने की अगर आप येज में कर देते हो और आपका पीन को डाल देतो तो आपका पैसा पूरा का पूरा चला जाएगा उस फ्रौड आदमी के पास तो इस जगहा पे थोरस आपको ध दिजिटल मार्केटिंग के थूरू जितने भी प्रॉसिबेलिटी है जिसका आपको फ्रौड करने की वह उस चीज रिविल करने की कोशिज करता हूं तो चलिए अब जाते हैं मिलते दूसरे फ्रेस वीडियो के साथ तक लिए बाय जाए हिंद बान देवाता रब